नमस्कार दोस्तों, अभी अभी दो मिनट पहले की सबसे बड़ी और दर्दनाक खबर आ रही है। पुल से अचानक गिरी सवारियों से भरी खचाखच बस 22 की दर्दनाक मौत हो गई है। पूरे देश में छाई शोक की लहर, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी भावुक हो गए हैं। जी हाँ साथ ही बता दें, इस वक्त की सबसे बड़ी खबर आ रही है मध्य प्रदेश से। प्रदेश के गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने यह जानकारी दी है। मिश्रा ने बताया है कि घटना सुबह आठ बजकर चालीस मिनट पर हुई है और बस डोंगर गाँव के पास दसंगा पुल की रेलिंग को तोड़ते हुए बोराद नदी में जा गिरी और उन्होंने कहा कि इस घटना की मजिस्ट्रेट जांच के आदेश दिए गए हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सड़क दुर्घटना में लोगों की मौत पर गहरा शोक व्यक्त किया है और प्रत्येक मृतक के परिजनों को दो दो लाख रुपए की अनुग्रह जो राशि है वो भी देने की घोषणा की है। दुर्घटना के समय बस में लगभग 50 यात्री सवार थे। मिश्रा ने कहा है कि घायलों को खरगोन के जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया है। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने दुर्घटना में मारे गए लोगों के परिजनों को चार चार लाख रुपए अनुग्रह राशि देने की घोषणा की है। मिश्रा ने कहा है कि गंभीर रूप से घायल व्यक्तियों को पचास हजार रुपये और मामूली रूप से घायल लोगों को पच्चीस हजार रुपये दिए जाएंगे। उन्होंने कहा है कि प्रदेश सरकार घायलों के इलाज का पूरा खर्च वहन करेगी। प्रधानमंत्री कार्यालय की ओर से किए गए एक ट्वीट के मुताबिक मोदी ने कहा है, खरगोन में हुआ सड़क हादसा अत्यंत दुखद है। इसमें जिन लोगों ने अपने प्रियजनों को खोया है उनमें उनके प्रति मेरी गहरी शोक संवेदनाएं। इसके साथ ही मैं सभी घायलों के शीघ्र स्वस्थ होने की कामना करता हूं। दोस्तों, इस प्रकार के लगातार हादसे हो रहे हैं, इसलिए बार-बार कहते हैं कि जब भी गाड़ी ड्राइव करो तो बड़ी सेफ्टी से गाड़ी ड्राइव करनी चाहिए ताकि दोस्तों इस प्रकार के बड़े हादसे ना हो। अब आखिरकार जो बस है वो दोस्तों पुल से कैसे गिरी, इसकी एक जांच चल रही है। जैसे ही दोस्तों जांच में पता चलेगी कि बस रेलिंग तोड़ते हुए जो सूखी नदी है उसमें कैसे गिरी, उसकी अपडेट आपको तुरंत दी जाएगी। इसलिए दोस्तों अभी तक भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। साथ ही दोस्तों भगवान मृतकों की आत्मा को शांति दे, इसलिए कमेंट बॉक्स में ओम शांति ओम लिखें। पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।